दोस्तों lazy Pay यूजर्स के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है और आज के इस वीडियो में इसी अपडेट के बारे में बात करेंगे, क्योंकि ये जो अपडेट है ना दोस्तों वो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छी अपडेट आई है lazy Pay की तरफ से। आप लोगों को बता दें कि जब से आरबीआई ने buy now pay later जैसी सर्विसेज में क्रेडिट लाइन प्रोवाइड कराने पर रोक लगाई थी, उसी समय सबसे पहले जो है lazy Pay ही एक ऐसा एप्लीकेशन था जो सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको क्रेडिट लाइन के ज़रिए ही लिमिट्स प्रोवाइड कराई जाती है, जिसको आप lazy Pay के क्रेडिट कार्ड से इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन हुआ यूं कि बीच में ही क्रेडिट कार्ड को बंद कर दिया गया, बहुत से लोगों के क्रेडिट कार्ड बंद कर दिए गए और बहुत से लोगों के चालू भी थे। अब ऐसे में सवाल ये उठ रहा था कि क्या lazy Pay कोई क्रेडिट कार्ड फिर से प्रोवाइड कराएगा, नहीं कराएगा, कराएगा तो कब तक कराएगा। तो फाइनली lazy Pay ने एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च कर दिया है RBL Bank के साथ पार्टनरशिप करके, और आज के इस वीडियो में इसी क्रेडिट कार्ड के बारे में डिटेल्स में जानेंगे कि आखिर इस क्रेडिट कार्ड के चार्जेस कितने हैं, कैशबैक कैसे मिलेगा, रिवार्ड पॉइंट कितने मिलेंगे, सब कुछ डिटेल्स में जानेंगे और annual charges वगैरह सब कुछ कवर करने वाले हैं। तो आपको बता दें कि lazy Pay अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये एक लोन ऐप है जो कि पे लेटर जैसी सर्विसेज प्रोवाइड कराती है। तो चलिए देख लेते हैं डिटेल्स में कि आखिर कौन सी क्रेडिट कार्ड लॉन्च की गई है lazy Pay के द्वारा। और आपको बता दें कि ये जो क्रेडिट कार्ड है ना वो सभी के लिए नॉर्मली जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है या फिर जो नए कस्टमर है उन सभी के लिए एक ही जैसे काम करेगी, सारे फीचर्स उनको वही मिलेंगे, नए कस्टमर्स को भी और पुराने को भी। तो चलिए देख लेते हैं। तो सीधा चलते हैं हम RBL Bank के वेबसाइट पर और वहां पर क्रेडिट कार्ड वाले सेक्शन में आ जाते हैं। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर RBL Bank के क्रेडिट कार्ड वाले सेक्शन पर। यहाँ पर क्लिक किया और ये रहा क्रेडिट कार्ड का सेक्शन RBL Bank के। और नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पर आपको बहुत सारे क्रेडिट कार्ड दिखाई देंगे, उनमें से एक क्रेडिट कार्ड lazy Pay का भी है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो, RBL bank lazy pay credit card. ये एक ऐसा क्रेडिट कार्ड है जो आपको हर एक परचेस पे कुछ ना कुछ कैशबैक या फिर रिवॉर्ड देता ही है, जो कि यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो चलिए अभी हम इस पर क्लिक करके इसके डिटेल्स को जानने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर हमने क्लिक किया है तो ये रहे डिटेल्स आपके सामने। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस इस क्रेडिट कार्ड के क्या-क्या कंडीशंस हैं, क्या-क्या फीचर्स है, वो सब यहाँ पर मेंशन है। तो एक एक करके हम यहाँ पर डील कर लेते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के हाईलाइटेड फीचर की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस क्रेडिट कार्ड के जरिए आपको सारे परचेस पे रिवार्ड मिल जाते हैं। ये हाईलाइटेड फीचर्स में से एक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको क्रेडिट कार्ड पर जितना भी आप स्पेंड करते हो ना, वहाँ पर कैशबैक देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ आप इस क्रेडिट कार्ड से इजी ईएमआई के जरिए भी आप पेमेंट कर सकते हो, मतलब आप धीरे-धीरे करके ईएमआई के जरिए पेमेंट कर सकते हो। तो ये है हाईलाइटेड फीचर्स।
अब यहाँ पर इन्होंने ये भी मेंशन कर दिया है कि RBL Bank और lazy Pay के साथ रिवेन्यू शेयर का पार्टनरशिप हुआ है। जो भी रिवेन्यू जनरेट करेगा lazy Pay वो शेयर करेगा RBL Bank के साथ। तो यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं welcome offer की, कि यहाँ पर welcome offer आपको क्या-क्या दिए जाते हैं इस नए क्रेडिट कार्ड पे।
तो अगर आप 30 दिन के अंदर कार्ड अगर आपने लिया है, उसको एक्टिवेट किया है, उसके 30 दिन के अंदर कोई भी परचेस करते हो तो वहां पर 250 की कैशबैक मिलेगी। लेकिन
अप टू नहीं लिखा हुआ है, मतलब डायरेक्टली ढाई सौ रुपया का कैशबैक आपको यहाँ पर मिलना चाहिए। वहीं पे बात कर लेते हैं और भी बेनिफिट की, तो एक परसेंट के हिसाब से आपको कैशबैक मिलेगी ऑनलाइन पेमेंट करने पर या फिर पीओएस ट्रांजैक्शंस। पीओएस ट्रांजैक्शंस क्या होता है, जो कार्ड स्वाइप करके आप ट्रांजैक्शंस करते हो ना, उसके जरिए आप ट्रांजैक्शंस करते हो तो एक परसेंट की कैशबैक मिलती है जो कि अनलिमिटेड है, यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है। लेकिन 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 यहाँ पर फ्यूल के लिए अगर आप ट्रांजैक्शंस करते हो या फिर पेट्रोल पंप वगैरह पे इस कार्ड के जरिए ट्रांजैक्शंस करते हो तो वहां पर आपको कैशबैक नहीं दिए जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप इंश्योरेंस पेमेंट करते हो या फिर किसी भी तरीके की रेंट पेमेंट करते हो या फिर किसी तरीके से आप कैश में कन्वर्ट करते हो इस लिमिट को, तो फिर आपको वहां पर किसी भी तरीके की कैशबैक नहीं दी जाएगी। बाकी ईएमआई के फीचर को इन्होंने एक बार और हाईलाइट किया है। और वहीं पे बात कर लेते हैं इसके चार्जेस वगैरह की, तो यहाँ पर मेंशन किया गया है कि RBL Bank का जो lazy Pay credit card है वो वैसे तो लाइफ टाइम फ्री है, इसमें किसी भी तरीके की कोई चार्जेस नहीं है। लेकिन यहाँ पर अगर आप अपने रिवार्ड पॉइंट को रिडीम करते हो तो वहां पर आपको निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी चार्जेस देने होंगे, तभी आप उस रिवार्ड पॉइंट को रिडीम कर पाओगे। हालांकि पहली बार अगर आप इस्तेमाल करते हो, एक ही दिन में सारा रिडीम करते हो पहली बार, तो फिर वहां पर किसी भी तरीके की चार्जेस नहीं देना होगा, लेकिन अगली बार से फिर चार्जेस आपको लग जाएगी। एक बार फ्री है, उसके बाद अगली बार से आपको निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी चार्जेस यहाँ पर देने होंगे। और भी डिटेल्स में जानने के लिए यहाँ पर अगर हम इसको इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक पीडीएफ डाउनलोड होती है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और इस पीडीएफ में ज़्यादा कुछ लिखा नहीं गया, जो चीज़ अभी आपको हमने बताई है वही चीज़ यहाँ पर मेंशन है। आरबीआई किसी भी तरी RBL Bank जो है आपको यहाँ पर मेंशन किया है कि किसी भी तरीके से अगर मान लो कि टिकट वगैरह अगर आप काटते हो बुक माई शो के जरिए, वहाँ पर फिल्म वगैरह नहीं देखने दिया जाता है, तो इस तरीके इसके लिए ना RBL Bank जिम्मेदार नहीं। इसी तरीके की कई तरह की यहाँ पर डिक्लेरेशन दी गई है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो टीएनसी के अंदर। बाकी जो फीचर्स आपको मिल रही है वो मिलेंगे ही, इसके लिए RBL Bank जो है अगर आप RBL Bank चाहे तो कभी भी आपके क्रेडिट को यहाँ पर क्रेडिट कार्ड को बंद भी कर सकता है, ये इनकी राइट्स है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई है जो कि विशेष इसमें कुछ है नहीं जो आप लोगों को बताए, फिर भी आप लोगों को यहाँ पर हमने शॉर्ट में बताने की कोशिश करी है। तो ये था RBL Bank के पार्टनरशिप में लॉन्च की गई lazy Pay की नई क्रेडिट कार्ड। कैसे लगी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मैंने यहाँ पर पूरी तरीके से इसको कवर करने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट आपके मन में है ना तो वो लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। आपके हर कमेंट को हम पढ़ते हैं और उसका रिप्लाई भी करते हैं। तो मिलते हैं हम किसी नई वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.